केवल पढ़ने के लिए शाबाश अपने आसपास हमने बहुत से स्वस्थ और संपन्न लोग देखे होंगे जिने औरों से या अपने आप से बहुत शिकायत रहती है इसे दुनिया में ऐसे भी कई लोग हैं जिनके शरीर के अंग उनका साथ नहीं देते पर अपनी हिम्मत, धैर, परिश्रम और द्रण निश्चे से वे सभी को हैरान कर देते हैं ऐसे लोगों को हमारा सलाम दीपा मलिक दीपा मलिक जन 30 सितंबर 1970 ने 2016 पैरा एंलम्पिक में शौटपूट में रज़त बदत जीत कर इतिहास रचा तीस वर्ष की उम्र में तीन ट्यूमर सरजरी और शरीर का निचला हिस्सा सुन हो जाने के बावजूद उन्होंने न केवल शौटपूट एवं जैवलिन थ्रो में राश्ट्री अंतराश्ट्री प्रतियोगिता में पदक जीते हैं बलकि तैरा की एवं मूटर रेसिंग में भी कईस परधाओं में हिस्सा लिया है उन्होंने भारत की राश्ट्री अप्रतियोगिताओं में 33 वर्ण तथा चार रज़त पदक प्राप्त किये हैं विभारत की ऐसी पहली महिला हैं जिनने हिमाले कार रैली में आमंतरित किया गया वर्ष 2008 तथा 2009 में उन्होंने यमुना नदी में 33 तथा स्पेशल बाइक सवारी में भाग लेकर दो बार लिमका बुक ओफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाया यही नहीं सन 2007 में उन्होंने ताइवान तथा 2008 में बर्लेन में जावलिन थ्रो तथा तैराके में भाग लेकर रजत एवं कान से पदक प्राप्त किये कॉमनवेल्ट गेम्स के टीम में भी वे चैनित की गई पैरालंपे खेलों में उनकी उलेखनी उपलब्धियों के कारण भारत सरकार ने उन्हें अर्जुन पुरुसकार प्रदान किया पैरालंपे खेलों में मेडल जीतने वाली दीपा मलेक पहली भारतीय महिला बन गई है मरियपन थांगा वेलू एक बस ने पांच वर्षे मरियपन को टक्कर मार दी थी इस दुरगटना में उनका एक पैर कट गया बचपन में मरियपन को वॉली बॉल खेलना अच्छा लगता था और अपने एक पैर के खराब हो जाने के बावजूद वे इसे खेलते रहे उनके प्रतिभा को देखते हुए एक बार उनके शिक्षक ने कहा कि वे उँची कूद में हाथ क्यों नहीं आजमाते मरियपन को बात जच गई और 14 साल के उम्र में उन्होंने पहली बार उँची कूद की प्रतिसपरधा में हिस्सा लिया वो भी सामान एथलीटों के खिलाफ उस प्रतिसपरधा में वे दूसर स्थान पर रहे 2016 में मरियपन का चैन पैरलंपिक खेलों की भारती टीम में हो गया जिसमें मरियपन ने स्वर्ण बदक जीत कर भारत का मस्त कूँचा किया